कि नमस्कार दोस्तों सर्वत्तम अग्रिकल्चर के यूट्यूब चैनल में आपका हर्दिक स्वागत है अभी जो पिछला वीडियो देखेते हैं वह 2006 का था में 2006 में पूछे गए एक रिकल्टर सेक्शन के हम लोगों ने शाठों को हल किया था फिर हम आज जो है 2007 2007 के जो है कुछ पूछे गए हैं उनको हम देखेंगे ठीक है तिसमें जो पहला कुछन था वह यह आप से पूछा गया था कि दूधिया आवस्था का सम्मध्ध है किस से दूधिया आवस्था मिल्किंग स्टेज पूछ रहा है इसकी ठीक है दूधिया आवस्था तो यहां पर जो आप्शन आपका सही हो जाएगा दाने में दूधिया से शुरी दाने में दूधिया से जलिये तरल यहां से यहां स दूसरा option हमारा क्या हो जाएगा सई हो जाएगा दाने में दुधिया से जलिये तरल की ठीक है यह option हमारा जो जाएगा next question हम देखते हैं दूसरा nitrogen की कमी के लच्छों सरप्थम कहां प्रकर्ट्थ तो उपरी पतियों में जो है हमारा शुरी नीचली पतियों में आपका सई नेक्स्ट में हम यह देखते हैं तीसरा कुश्ण निम्न में किस उर्वरक की प्रती इकाई मात्रा सरवाधिक पोटेशियम प्राप्त होता है तो के सील यहाँ पर जो है सही होगा कौन सा होगा के सील इसको ध्यान दी जाएगा बहुत कुश्ण पुछा जाता है यह और अब यह वाला तो कम पुछा जाएगा पहला लेकिन यह दो दूसरा और तूसरा बहुत अच्छे कुश्ण से फिर इस्टेज्ए यह आपको बोलते हैं इस स्टेज्ट को नेशन हमारा है किए कि एक हेक्टेयर द्हान के फिसल के रूपाई लेकिन यहाँ पर जो हम करेंगे यहाँ पर 0.05 हेक्टेर को इतने दूरी में आकर हम जो है नर्सरे लगाते हैं तो में एक खेत की रुपाई कर सकते देज़ेक नहीं में से किस उरुजार्ग में सरवाधिक नाइट्रोजन मिलता है यह आपका कुस जन्स है ठीक है तो यहां पर यूरिया में जो है मिलता है यां जानते हैं 46% क्या होता है शिर्फ हमारा नाइट्रोजन ही होता है यूरिटि पूछा जाता है तो 46% आगे देखते हैं लिखने में कौन सी गयाप दवारें यह दुयकाजी की नशल है यह हिंदिवों का खेल है कुछंस लिखें धॉयकाजी नशल में पूछिए गए धुटाजी कौन थायर पारॉकर जो है आपकी कैसी नशल है दुयकाजी नसल्य ठीक है वहां काOOOOOOOOique वहां का किल दिन का हुटा है 210 दिन का होता है इसको द्यान दिज़ेगा 210 दिन का होता है ठीक है अंद로 कंई हम देखते हैं कोई कि इसको देख लापने की स्ट्रतम है तो हिंसे किым हम जोह सीमेन इंजेक करें, जिसे कि हमारा जो घर्वाद धान हो अच्छा हो या जो है, Scuffle हो जाए तो ये मध्ध का जो समय होता है, गर्मी की मध्ध की अवस्था, गर्मी की मध्ध की अवस्था ये हमारा सही समय माना जाता है, नेक्स्ट के हम ये देखते हैं , scandh. yep तो यह शाट से यह वाला अप्सन आपका यहां पर सही रहेगा साट से 75 दिन का है ठीक है ध्यान से दिखेगा कोलेस्ट्रम है कोलेस्ट्रम सब्द कई बार प्योग होगा यह भी याद रखिएगा बहुत अच्छा उपर वाला जुसे गर्मेवाला यह बहुत पूछ जाता है कोलिस्ट्रम क्या है कोलेस्ट्रम जो है आपका बच्णा जमने के पश्चाइब गये थनों से निकला बतल्ब जो पहला दूर निकलता है एक दो दिन तक उसको बोलते हैं क्कुलेस्ट्रम के से घ्स भी हिंदी में बोलते हैं गोके कि एक कुश्ण है आपका यह मैंने कराया है काई बार आगे भी आएग इस धोड़ों बताएंगे अना इस इस स्परिंकलर है न इस मुझ enact कि लगर इस परdate है यह को आधिको से दिते हैं बहुच्षेर ही ध्यान दिचेगा बहुच्षेर ही है बॉच्छारी स्परिंकलर सिचाय परणाली किसके लिए सरवाधिक परिख्थ होती यह आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे हमें इसको जो है कमेंट करके बताईए कई बार करा जाएए का नहीं है बहुत आगे भी कई बार कराया गया है ठीक है अच्छा हम आप लोग से बताना चाहते हैं कि जो भी विद्धार्ती जो है सरवत्तमेगरी कल्चर्टर अकेट्मी का जो है कि लीज है वो टेस्ट शीरी जेरोर जेडांद करके हैं वह क्या करें वह जारूर जॉइन करेंगे तरीज में की है ऐस क्रेस कहले और जो है इन ओलेगा आपको आन और बार मिलेगा रहे शीक्वानट गर्यों को पढ़ते हैं वीडियो तो से चार डेली लेक्टर पढ़ते हैं एक हप्ते में जो भी पेपर पढ़ते हैं उन्हीं के आधार पर टेस्ट होता है और जो इन्वल्वाज का टेस्ट है वो फुल्स लेवर्स का टेस्ट है वो भी आप लोग को मिलेगा आपको बाद में पेपर से पहले वो सारा कराया जाएगा ठीक है तो जो बच्चे जो है त्यारी कर रहे हैं जो बिच्छों हमारे देख रहे हैं टेस्ट से रिज उन्हों टेस्ट कराया ही जाता है तो इसको जो है जोईन करिए मुबाइल पर घर बैठे आप आराम से कर सकते हैं इससे अच्छी सुद्धा आपको कहीं नहीं मिलेगी ठीक है चलिए हम नेक्स कुशन पर देखते हैं अच्छी कलिकाओं पर अलपता के लच्छड किसके कारण होते ह है ठीक है अलपता के लच्छड जो होते हैं ये बौराउन की करण होते हैं इसको ध्यान दिजिएगा 200 का परत्वां साक्नासी है टूफोरडी 2-4-D कई बार कुशंस का आया है 2-4-D ठीक है 2-4-D को ध्यान दिजिएगा 2-4-D जो है वो हमारे क्या है चोड़ी पत्ति के लि दवा है इसको यह बहुत पुछा आता तो फोर्टी अब हमेशा पुछा जाएगा तो फोर्टी यह दो बाते ध्यान रखिएगा हार्मोन वाला अच्छा कुछन बनागा तो पुछेगा कि मतलब कौन साक्नासी है जो हार्मोन के रूप में यूज होता है तो वह आपको बतान पड़ेगा फिर आगे कुछन हम देखते हैं वाता वर्ण के तापमान को मापने के लिए परियोक्त स्क्रीन कहलाता है इस्टिवेशन स्क्रीन ठीक है यह धान दीजिएगा फिर शोला कुछन किस राज में किस राज में आम की खेती आम की खेती की वात है तो यह पूछा गया है कुछ सब्सक्रीन ठीक है इसको ध्यान दीजिएगा फिर भारत में निम्न में से किस फल की फसल सरवातिक छेत्र में उगाई जाती है यह मत्तल 6 लेटी पूछा गयर एरिया हमारा जो है केले का क्या है सरवाति क्या क्या है केल का अगारत में सरवातिक छेत्र पल पर उगाया जाता है फिर आपका कुछस्ण है अधिकांस द्लहंनी फसलों में नेक्सरों देकर ने ट्रोजन के लिए रेश्यो जो होता है वह ए उनुपाद दो अनुपाद एक होता है यहां पर ऐसे आता है तीस शाट नबे कि आउसत होता है ठीक है तो यहां पर कुशन्स यह है नाट्रोजन का जो हमारा पूछा गया है आपसे यह पूछा गया है कि उनका उनुपात क्या होता है समानेता कितना हम देते हैं तो यहां पर पहला यह आपसर इसका सही होगा 15 से 20 क्योंकि और सब जो है क्योंकि हमने आप क्या बताया 30 से बताया तो नियरभाई में यही है तो हम यही अपना लगाएंगे जो भी दलहन के फ़सले है उना एक करती है इस्थेकरन करती है ठीक है राजमा को छोड़ कर फलदार फसलों में उर्वरक उपयोग की सरवाध्यत उपयोग दिधि है थाले में थाले में हम डालते हैं तो हम यह समझते हैं कि जो हमने डाला हम राओंसोचित कर लिया जाएगा बहुत सारा जो है हमारा वेश्ट होता रूरक तो और पौदे के पासे थाला बना के बोए हैं तो वहां पर डालेंगे तो यह पौदे क्या करते हैं और सोसित जल्दी करते हैं कि फिर है कि दस्ती संपेटेंग छड़काव यंत्र में निवन में से किस पंप का प्रयोग किया जाता है यह आप से कुश्चन पूछा गया है तो यहां पर यह कुश्चन अच्छा भी है घोड़न पंप यह आपको इंजिन्जिंग में पढ़ते हैं इस्प्रेंग का है यह छड़काव के लिए जो भी हमारे सदवाई यह कोई करते हैं कि कुश्चन देखिए आपको लोग को जो है बताया गया कुश्चन से इसको जो है द्यान दीजिएगा तो गस्षण आपका है माइकोलोजी किस विसे की पढ़ाई क्या हिंदी देता है माइकोलोजी में कह सकते हैं किसका अध्यन करते हैं तो यहां पर किसका करते हैं फफूंद का करते हैं किसका कवाक के अंतरकत हम किसका अध्यन करते हैं माइकोलोजी का अध्यन करते हैं यह वायरोलोजी यह फाइकोलोजी यह वैक्टिरियो लोजी इसको यह कई बार कुछा गया है एक कुछन मैंने पूछा है आप से उसको जहाँ आप जरूर बताएंगे कौन सा कुछन था स्प्रिंगलर जो मैथर्ड होता है इरिगेशन का यूज होता है जया। अभत कहां यूज होता है पहचार हिंदी मुलते हैं उसे बैसारी इसको ध्यान देख से कौन सा खा॥ पर चाहां है यहां पर बहुत पषट हिंदी है हम कह सकते है है कि एक सरल भाजा में कुछन को हम पढ़ते हैं कि कौन सा रशायन जो है जो खाद परदा दो संरच्छित करने के लिए यूज कि यहाँ पर यहाँ पूछा जाता बहुत इस कुछन को ध्यान दिजेगा जो जो हम कुछन कहें नोत करते चलिए लिखते चलिए सारा पूछा नेट कुछ चलने है आपका नेवी में डाइबेक रोग किसके अनुप्रियोग से नियंतरित होता है तो जिसकी कमी होगी उसी का जो उसी से होगा ठीक है तो यहाँ पर क्या लिखा नियो डाइबेक किसके अनुप्रियोग से नियंतरित होता है तो तीसरा ऑप्शन जो है इ यह आपका सई रहेगा फिर से है गाय के दुख फिर आपका है गाय के दुख गाय के दुख्द में और सतन कितनी वसा रहती है तो 3.8 यह जो है रहती है ठीक है नेक्ष्ट में हम चलते हैं आगे आगे चलते हैं नेक्ष्ट में धान की गहाई यंत्र में गहाई ड्रम का प्रकार है यह आप से कुछ पूछा गया है इसमें आपका कौन से सही है तो यह आपका पहला सही है पाइग टाईप बैग टाइप जो है ड्रम का अ होना चाहिए धान के गहाई एक वह गहाई के नहीं ततरु के लिए पाइग टाइप का इसको धश्यान दीजेगा फिर उसका है यह कुछ दुचरा गाऊ-सको ध्यान दीजेगा डाली नामक प्रत्थम क्लोन किसका था तो ये जो है भेंड का था ठीक है इसको धियान दे से का भेंड का था फिर है डाउनी मिल्ल्यू डाउनी मिल्ल्यू जो होता है आपका डाउनी मिल्ल्यू फफूंद है और ये किस पर अधारित होता है ये पूछा गया है तो डाउनी मि यहां पर दिया है कि नविंतम के अनुसार 2005 में भारत के कुल खाध्यान उत्पादन हुआ अब कितना हुआ था उस समय उत्पादन था हमारा दोसो आठ यहां पर बस देख लेते हैं कि बीटी कपास की खेती वाला खेती वाला चेत करिब कितने था कपास कपास आपके लिए बहुत ही महत्पूर्ण है इसको जो है विशेज द्हान दिजेगा ठीक है तो बीटी कपास में जो है 3.8 मिलियन हेक्टेर जो है क्या है था हमारा 3.8 मिलियन एक यह दोनों कुसेंस यह आपके लिए बिगार की फिर आपको देखे बौक नहीं स्टाट हो गए नहीं से लगता है उत्प्रेरित उत्परिवर्त यह आपका सभी हो जागा नेक्स्ट में आगे चेकते हैं क्राशिंग ओबर और लिंकेज की उन पस्तिति में एक गुण सुत्री बिद्यमान के दोनों समूच्य का मिंडिलीयन मिंडिलीयन गटक है और लेंकेज की अंवस्तिती में एग गुंड सुतρι बिद्धिमान के दोनों समूच्य का मिंडिलीयन गटक है तो इसमें जो options आपका सही होगा ये पहला options आपका सही होगा डिप्लो टीन ठीक है इसको ध्यान देज़ेगा डिप्लो टीन फिर आपका है जब दो प्रभावे जीन अपने व्यक्तिकत प्रभावों में एक जैसे होते हैं लेकिन अलागला गुण प्रारूपों को उत्पन करने के लिए दोनों का होना अनिवार होता है तब अंतर क्रिया कहलाते हैं यह जो होगा हमारा आप्शन प्रतिकूल यह प्रति पूरक जीन यह जो है प्रति पूरक यह सब जो है अब जब बेसी में जाते हैं तो इतना डीप में आप लोगो पढ़ाया जाता है यह इंटर का स्लेवर्ट नहीं है तो कई बार कुश्चन जो है आप्ट जाती है आपको फिर एक फेमस कुश्चन है आपका धान की फसल की किस महामारी में बंगाल में अकाल पड़ा था तो भूरा दब्बा ठीक है ब्राउन स्पॉट ठीक है इसको धान जीए पूछा जाने वाला कुश्चन है फिर आपको कुश्चन है जलिए फर्न यह जोला का पे किस रूम कहता है जैवरूरा के रूप में फर्टलाइजर के रूप में ठीक है फिर है मेंडल घटक का परतेक यूग्म जैसे आई और टी कहां स्थित होते हैं आई और टी कहां स्थित होते हैं ठीक है तो यह समांगे गुर्ण सुत्रों के एक यूग्म पर समांगे इच्छा ओधारण को माल्दोज किसका उधारण है यह आपका जो है डाइस का उधारण है फिर एटीपी एक है नीकलियो क्या है क्या है क्या है इसको ध्यान दिझेगा रक्त का धक्का यह बहुत कुछा जाता था पहले ठीक है आप पुछा जाता था आप फुछा जाएंगा कोई करेंट का थो है न Stephanie बदल जाएगा ठीक है तो यह ने क्यों लिक्सादेत ब्हुत पुछन जो है माईको राइजा यह प्लांट में पाया जाता है जो क्या करता है और गुलंप सिल्फ को बूलंप सिल्फ हास वोरस में बदलता है ठीक है फिर आपका है बैसिलस थुरंजनेसिस एक जैव नियंतरक एजेंट है क्योंकि यह दिखिए बीटी है ना बीटी कपाज सुनेंगे या फिर ब्रिंजल सुनेंगे बैगन सुनेंगे इसी का सुल्फा होता है बैसिलस थुरंजनेसिस यह क्या होता है कीट होता है और ता कि यह एक होता है इसको जो है बनाया जाता है इस वह लिए इक कीट बनाया जाता है जिसे कि हमारा जो कीट होता है उसके मिट गट में जा के क्या करता इसमें जो अगति को प्रभावित करते हैं तो इसको जो है एक सलवासार आपको शमधा दें देखें महाराष्ट में कपास में कपास के खेत में बहुत सारे कीट लगते तो वहाँ पर जो है बायोट्टोक्णोर्जी के माद्धिम से इस जो प्रोटीन को इंजेक्ट कराए गया किसमें का हो कीट आके खाता है तो कीट जैसे खाता है तो वपर लेयर में यह प्रोटीन होती है और जैसे ही कीट के एक मर जाता है छो के लिए प्रियोक किया जाता है ठीक है को मारने के लिए प्रियोग किया जाता है कि तो कुश्चन यह देखते हैं है कम वाले मनना में रहने वाले कुछ जीवारू नैट ट्रेट का नैट से तो नाइट्रिट्राइट से नाइट्रिपेशन कहलता है यह नहीं आपसे आपका क्योंकि यहां यह प्रिगुर्द है यह कुर्शन बहुत पुछा रहता है इसको ध्यान देखेगा यह भी कुर्शन और यह भी कुर्शन ठीक है कि इसको ध्यान लेजएगा कुछन पुछे जाने वाले हैं फिर आप देखिए कापास कादेश इसको एक संग्या है बीज के बाह कवच की वाह ब्रद्धी बीज की बाह कवच की बाह ब्रद्धी ठीक है यह ने इसको समय रेपिलिकेसं के लिए वांचित मुखे एंजाइम केवल केवल ड्यन्य पॉलीमरेस तीसरा आप आपका क्या हो जाएगा प्यों whisket में मुख्यत कौं कौन सी गैस उत्पन होती है मुख्यता कौन सी गैस मुख्यता कौन सी गैस उत्पन होती हैinka यहां पर स्चफोर होना चाहिए मेथेन जो हो ती है आपके इस इसको ध्यान दी चीमि टिक मेथेन नहीं फिर आपका हैं I am a atual 16 के कान किसी पौधे से प्राप संतती कहलाती है यह है तो यहां पर आपका सही अशर हो जाएगा यह जाएगा सुद्ध वन्सक्रम सुद्ध वन्सक्रम ठीक है निम्नि में से किस यूगमन से संहीं जता उत्पन होती है तो यह स्वानिसेशन से होती है तो एकल संकर ऐक संकर पाधफ होता है हां ये कुश्चन सह आपका एसमें अपशन होगा से हीड्ट्रो जाईगस क्या होता है हेट्रो जाईगस ठीक है से पहला gift होगा Hetero जाईगस ठीक है फीर आपका है अगुडित किसके माध्यम से सफ्राथ होता है अगुनित से आर्थिक विशेश ने करके कट अनवां सी के दूसरे किस्व में हस्तांत्रन के लिए सरवादिक उचित प्रजिन बिधी कौन सी होती है तो प्रतीप संकर्ण होती है कौन सी फिदे ऍहले होती है अगे चलते हैं इसमें वाता बढने दबाव के लिए क्या है बयरो मीटर का छिके इसमें स्थनु सो मैं थने खच के द्वारा होता है तो थने जो यह केल्षियम शोtles की अलपता के चारण हैं फिर मतलब जो है गरले मंबढ़े हैं निवन में कौन सा मनुस्य निर्मित अनाज है, मनुस्य निर्मित अनाज कौन सा है, ठरितिकेल है, में आपको बताया था, इसनि जो है इसकी बहुत धियान दीजेगा, whipped into Rye ये वाला राई होता है, ठीक है, और R-A-I-W bedroom से आपका पुद्धो को कौन सा सवरूप प्राप्त होता तो नइटेड़ फो में जाधातर क्या लेते हैं पौदे लेते हैं तो हमारा यह वाला कुस्शन रहे आपका सभ़ी हो जाएगा फिर क्या है कि है फेलरिश माइनर किस फसल का मिलां खतरनाक खरपतवार है यह इत अतर प्रकार का प्रियोग होता है तो इसमें है साइटो प्लाज्मिक प्रकार कर तिक यह आपका जो क्या जाएगा साइटो प्लाजिक पहला अप्शन सही हो जाएगा ठीक है अगर इसमें कोई कमी है तो कमेंट बॉक्स में करके बता है और हमने आप से कुछा है उसको भी जो है कमेंट करके बता है साथ में जुड़े रहने के लिए थैंक्यू धन्यवाद